नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Parva Tyohar Totke. धनु राशि वालों, 30 अक्टूबर को राहु और केतु का राशि परिवर्तन होने जा रहा है। राहु मीन राशि में प्रवेश करेंगे और केतु कन्या राशि में। हालांकि मई 2025 तक इन दोनों की स्थिति यही रहेगी। अब देखिए, राहु केतु का दोनों ही ग्रहों की अपनी कोई राशि नहीं होती, इसलिए ये जिस भी राशि में बैठते हैं उसी राशि का फल देते हैं। तो धनु राशि वालों, आपके लिए पहले हम समझते हैं केतु का गोचर कैसा रहेगा, आपके ऊपर कैसा प्रभाव पड़ेगा इन 18 महीने में। तो लग्न का स्वामी पंचम में चला गया है और ये शुभ गोचर है। अब आपके ऊपर से शनि की जो साढ़े साती थी वो भी आपके ऊपर खत्म हो चुकी है। दूसरा, शनिदेव आपके तीसरे भाव में हैं, जो केतु हैं वो भी आपके लिए बहुत शुभ फल देंगे क्योंकि वो शुभ गोचर में आ गए हैं। शुक्र आपके नौवें स्थान में है, सूर्य मंगल बुध ग्यारहवें स्थान में गोचर करेंगे। और दूसरा, अगर आपकी कुंडली में केतु की महादशा अंतर्दशा चल रही है तो बस ये समझ लें कि आपकी पांचों उंगली घी में है, सोने पे सुहागा, खूब छक कर पैसा आएगा, खूब सफल होंगे। तो सबसे पहले कर्म स्थान को प्रभावित करेंगे। तो राहु केतु का फल सबसे ज़्यादा दिखता है क्योंकि अगर आप नौकरी करते हैं तो आपका प्रमोशन हो सकता है या ट्रांसफ़र हो सकता है। अगर आप नई जॉब की तलाश में हैं तो वो भी प्राप्त होने की संभावना अब बढ़ेगी। अब शनिदेव आपकी कुंडली में धन भाव के स्वामी हैं जो शुभ गोचर में हैं। अगर आप जॉब चेंज भी करना चाहते हैं तो भी बढ़िया फल मिलेगा। और दूसरा, केतु की दृष्टि धन भाव पे है। धन भाव का स्वामी पहले से ही शुभ गोचर में है। ऐसे में क्या होगा, अब आपकी बैंक बैलेंस बढ़ेगा, धन आएगा। क्योंकि केतु आकस्मिक रूप से भी देते हैं, कुछ गुप्त धन भी देते हैं, तो ऐसे में गुप्त धन भी आएगा, आकस्मिक रूप से धन बढ़ेगा और नौकरी करते हैं या व्यवसायी, हर जगह तरक्की होती दिखेगी। अगर आप अविवाहित हैं तो विवाह तो होगा ही, साथ ही संतान सुख से अगर वंचित थे तो संतान प्राप्ति की प्रबल संभावना यहाँ से बनी हुई है। केतु छठे भाव को भी देख रहे हैं। अगर आप किसी कोर्ट कचहरी केस मुकदमा से परेशान थे, शत्रु से परेशान थे, तो उससे छुटकारा मिलेगा इस पीरियड में।
तो धनु राशि वालों, मीन राशि में राहु के आने से अध्यात्म की तरफ यानी धर्म कार्य के तरफ भी आपका झुकाव बढ़ेगा और पर्सनल लाइफ में भी थोड़ी परिवर्तन होने की संभावना बढ़ेगी। खासकर अगर आप जॉब करते हैं तो आपको सफलता मिलने की संभावना बढ़ रही है और आपकी एक अलग पहचान भी बनती दिखेगी। बस तनाव से बचने के लिए आप पर्सनल लाइफ और प्रोफेशनल लाइफ दोनों के बीच संतुलन बनाए रखें। अब ये नहीं कि काम के चक्कर में अपनों को समय देना भूल जाएं और धन के मामलों में जल्दबाजी में फैसला मत लीजिएगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। वैसे राहु भी आपको आकस्मिक धन लाभ देंगे, कराएंगे। तो धनु वालों, आपके चतुर्थ भाव में चूंकि आएंगे तो पारिवारिक जीवन में थोड़ा सा आपको ध्यान रखना होगा, नहीं तो तनाव बढ़ेगा। और रिश्तों को समय दें। परिवार में कुछ समय के लिए हो सकता है अपनों से आप दूर रहें काम के कारण, व्यस्तता के कारण, तो इसका आपको ध्यान रखना है क्योंकि अन्य सुखों की प्राप्ति तो होगी लेकिन पारिवारिक जीवन का सुख उतना आप नहीं उठा पाएंगे। हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें। और सबसे बड़ी बात कि ओम रांग राहवे नमः, ओम केंग केतवे नमः, इन दोनों ही मंत्रों का पाँच पाँच बार रोज जप करें तो उत्तम है। धन्यवाद।